Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए part 1 लेके आई हूँ और ये part 1 Class XI की जो history बुक है, इतिहास की बुक, उसका chapter number 4 इस्लाम का उदय और विस्तार। ये चैप्टर का नाम है इस्लाम का उदय और विस्तार, इसी को, इसी का ये part 1 है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। channel का नाम है स्टडी विद एनी। ये हमारा पेज ओपन हो गया है, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे इस्लाम का उदय। पॉइंट्स दे रखे हैं, बहुत ही easy notes हैं। इस्लाम का उदय अरब प्रायद्वीप में हुआ लगभग 1400 साल पहले। तो इसमें ये बता रहे हैं कि इस्लाम का जो उदय हुआ है, स्टार्टिंग हुई है, वो अरब से हुई है। अरब में कौन-कौन से, जैसे मक्का, मदीना और अरब, सऊदी अरबिया आ गया, इस वहाँ के देशों से इसकी स्टार्टिंग हुई है, वहाँ पर इस्लाम का उदय हुआ है और लगभग 1400 साल पहले ही इसका, इसकी शुरुआत हुई है। कोई ये बहुत पुराना धर्म नहीं है, ज़्यादा एकदम नहीं है, 1400 साल पहले मान सकते हैं हम इसको। इसका विस्तार मिस्र के अफ़गानिस्तान तक विशाल क्षेत्र में हुआ। तो इट मीन्स कि जो मिस्र है, इजिप्ट है, इजिप्ट कहाँ पर है? अफ्रीका में जो इजिप्ट है, और अफ़गानिस्तान है एशिया में। तो हम कह सकते हैं अफ्रीका के अफ्रीका का जो मिस्र से एशिया के अफ़गानिस्तान तक ये फैला हुआ है, मतलब बहुत ही बड़ा विशाल क्षेत्र में फैला हुआ है ये, और इसी का, इसका विस्तार वहीं हुआ है, इजिप्ट से अफ़गानिस्तान तक, मिस्र से अफ़गानिस्तान तक। 600 से 1200 तक की अवधि में ये क्षेत्र इस्लामी सभ्यता का मूल क्षेत्र था। मतलब कि जो 600 से 1200 की जो अवधि थी ना, वहाँ पर ये इस्लामी सभ्यता का मूल क्षेत्र, मतलब इस टाइम, इस समय के, इस समय में ज़्यादा इस्लाम के इस्लाम फैला था और वही यही समय है जो है इस्लामी सभ्यता का मूल क्षेत्र बना है। अब हम एक वर्ड आएगा इस्लामी शब्द, चैप्टर में भी आएगा और आप सुनते भी होंगे इस्लामी शब्द, तो इसकी डेफिनेशन बता रहे हैं। केवल इस, केवल धर्म को नहीं, आ, आ, के, केवल धर्म की आपूर्ति नहीं है इसमें, समूचे इस्लाम की संस्कृति को प्रदर्शित करता है। तो यहाँ पर अगर कहीं भी वर्ड आएगा इस्लामी, तो आप सिर्फ मुस्लिम से या इस्लाम से इसका रिलेटेड नहीं है, संबंध नहीं है, और इस्लाम जो समाज की संस्कृति को भी प्रदर्शित करता है, प्रदर्शित करता है। तो आई होप आपको समझ आया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर। तो अभी हमारा टॉपिक आया अरब, अरब में इस्लाम का उदय। तो हम पढ़ते हैं अरब, जो मैंने आपको बताया इस्लाम की जो शुरुआत हुई वो अरब कंट्री में हुई, अरब देश में हुई। अब अरब में इसके उदय हुआ कैसे, किसने किया, कैसे शुरुआत हुई, वही जानते हैं। 612 से छः सौ बत्तीस, सिक्स ट्वेल्व से सिक्स थर्टी टू में पैगंबर मोहम्मद ने एक ईश्वर अल्लाह की पूजा करने और आस्तिकों के एक ही समाज की सदस्य का प्रचार किया। तो क्या हुआ था, एक पैगंबर मोहम्मद थे, उन्होंने क्या बोला था, उन्होंने बोला था एक ईश्वर है जो कि अल्लाह है और उसी की पूजा करने को इन्होंने कहा था। कब की बात है, 612 से 632 की ए, के टाइम में। और इन्होंने क्या कहा था, और आस्तिकों के ही एक समाज की सदस्य का प्रचार किया था। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है पैगंबर मोहम्मद सौदा। अब ये थे कौन पैगंबर मोहम्मद? ये एक सौदागर थे और भाषा और संस्कृति की दृष्टि से देखें तो ये एक अरबी थे, क्योंकि अरब में रहते थे तो एक अरब में तो अरबी बोलते हैं, तो ये एक अरबी भी कहलाते हैं। सौदागर कैसे थे ये? इनके बचपन में, जब पैगंबर मोहम्मद के बचपन में इनके माता पिता की मृत्यु हो गई थी तो इनके चाचा ने इनको पाला था और जो इनके चाचा थे बाहर जाते थे तो ये भी उनके साथ जाते थे, तो इसी प्रकार से ये एक सौदागर भी कहलाए। अरब लोग कबीले में बटे थे। अरब के जो लोग थे वो कबीले में बटे थे। कबीले किसे कहते हैं, देखिए ये ग्रुप हो गए, ग्रुप को एक कबीला कहा गया है। तीन, जैसे एग्जाम्पल दे रही हूँ मैं आपको समझाने के लिए, तीन कबीले हैं, इसमें बहुत सारे लोग हैं। ये तीन कबीले हैं, इसमें जैसे बहुत सारे लोग हैं, ये इसमें 500 लोग हैं जैसे, और इसमें इसमें भी 500 लोग हैं और इसमें भी 500 लोग हैं। तो इनका एक मुखिया होता था हर कबीले का, और एक कबीले का मुखिया जो था वो पैगंबर मोहम्मद थे। तो जैसे एक कबीले में बहुत सारे लोग हो गए और उसका एक मुखिया हो गया, उसका एक हेड, उसको शेख कहते थे, जो हेड होता था, मुखिया होता था, उसको शेख कहलाया जाता था। प्रत्येक कबीले का जैसे मुखिया, जैसे मैंने आपको बताया मुखिया होता था, उसको शेख शेख कहलाया जाता था। शेख कौन होता था, कौन बनता था शेख? ऐसे तो किसी को नहीं बना देंगे, जो बुद्धिमान होता था, ईमानदार होता था, साहसी होता था, जिसमें क्वालिटीज़ होती थी, उसी को ही शेख बनाया जाता था। अब देखते हैं नेक्स्ट। अब ये हमारा आ गया है पॉइंट, प्रत्येक कबीले के अपने स्वयं के देवी देवता थे। मतलब कि जैसे मैंने आपको पहले बताया कि बहुत सारे कबीले थे अपने अपने, और इनमें से एक कबीला था पैगंबर मोहम्मद का, तो सब पैगंबर मोहम्मद का कबीला तो वो अपने अल्लाह, एक ईश्वर कहते थे, एक हमारे ईश्वर हैं जो अल्लाह हैं, वो अपने कबीले को ईश्वर को अल्लाह को मनवाते थे। लेकिन और बहुत से कबीले थे जो कि अपने अपने देवी देवताओं को मानते थे। बहुत से अरबी कबीले खाना बदोश थे। खाना बदोश किसे कहते हैं? खाना बदोश कहते हैं, देखिए, जो खाद खजूर और अपने ऊँटों के लिए चारों की तलाश में सूखे क्षेत्र से हरे भरे क्षेत्रों की ओर जाते थे। मतलब कि जो इधर उधर घूमते रहते थे और अपने ऊँटों के लिए चारों की तलाश में रहते थे और हरे भरे क्षेत्रों की ओर जाते थे। और किस चीज़ के लिए? और जो खादे खजूर खजूर के लिए भी जाते थे, क्योंकि अरब था तो वहाँ पर खजूर ही चलती थी खाने में।
कुछ लोग शहरों में बसे बस गए, खेत, कुछ लोग जो थे वहाँ के शहरों में भी बस गए, खेती अथवा व्यापार करने लगे और कुछ लोग खेती भी करने लगे और कुछ व्यापार करने लगे। अब पॉइंट आया हमारा पैगंबर मोहम्मद का अपना कबीला कुरैश था। जैसे कि हर हर कबीले का अपना अपना नाम था और जो पैगंबर मोहम्मद का जो कबीला था उसका नाम था कुरैश। ये इंपॉर्टेंट है, आपको याद करना है। पैगंबर मोहम्मद के कबीले का नाम था कुरैश। कुरैश कबीला मक्का में रहता था। कहाँ रहता था? मक्का में। मक्का एक जगह है जो कि अरब में है, वहीं पर ये कुरैश कबीला रहता था। इसका वहाँ के मुख्य धर्म स्थल पर नियंत्रण था। मुख्य धर्म स्थल पर नियंत्रण था नियंत्रण था। इस स्थल का ढांचा घना, मतलब ये बता रहे हैं जो मक्का था उसका एक मुख्य धर्म स्थल पर नियंत्रण था और जो स्थल था वो एक ढांचा था, जैसे कि जिसको काबा कहा जाता है। जैसे इस स्थल का ढांचा घना, घनाकार था जिसे काबा कहते हैं। घनाकार मतलब जैसे कि क्यूबॉइड नहीं होता, उसी तरह से घनाकार था ये, तो उसी को उसका नाम था काबा कहते थे उसको। मक्का के बाहर के कबीले भी, जो मक्का के बाहर के कबीले भी काबा को पवित्र मानते थे। जो मक्का के बाहर के भी कबीले थे, बहुत कबीले थे, उसमें मक्का था, मक्का में तो जो बाहर के भी कबीले थे वो भी काबा को बहुत पवित्र मानते हैं और मुस्लिम भी वहीं पर जाते हैं अपने, जैसे आप कह सकते हैं उनका एक गॉड धर्म स्थल वो वहीं पर है। काबा को बहुत ही प्योर मानते हैं, बहुत पवित्र मानते हैं। इस जगह की धार्मिक यात्रा हज कहलाती है, मतलब यहाँ पर वो हज करने जाते हैं और ये एक धार्मिक यात्रा है उनकी, उनको ये एक ज़रूरी करनी होती है और उसको, उसका नाम है हज, हज कहते हैं। मैंने आपको बताया मक्का में है एक मक्का जगह है, उसमें अरब में एक जगह मक्का है, उसमें वो काबा है। लेकिन ये मक्का है कहाँ पर? सीरिया जो है, सीरिया आपको पता होगा सीरिया कहाँ पर है और यमन का नहीं पता तो आप मैप में जाके देख सकते हैं गूगल पे, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। सीरिया जो जगह अभी तो मैं आपको ऐसी बता रही हूँ, जैसे ये सीरिया है और यहाँ पर यमन है, ये सीरिया हो गया, ये यमन, इन दोनों के जो बीच में है ना ये, इस ये है, ये मक्का है, ये यही मक्का है। इन दोनों के सीरिया के और यमन के बीच में जो है वो मक्का है। अब यहाँ पर तीर्थ यात्रा, तीर्थ यात्रा ने तथा व्यापार ने बसे हुए लोग कबीले तथा खाना बदोश लोगों को आपस में अपने विश्वास, रीति रिवाज, मतलब ये जो लोग थे सीरिया और यमन के बीच में जो मक्का है वहीं पर काबा, वहाँ पर अपने कबीले थे, वहीं पर जाते थे और बहुत लोग तो खाना बदोश थे, जैसे कि पहले बताया ये अपनी तीर्थ यात्रा करने जाते थे। लोगों को आपस में अपने विश्वास भी था रीति रिवाज में।
अब यहाँ पर पॉइंट आता है, बांटने का अवसर था, अवसर दिया। 612 के आसपास पैगम्बर मोहम्मद ने अपने आप को खुदा का संदेशवाद वाहक घोषित किया। मतलब 612 में क्या हुआ था? जो पैगंबर मोहम्मद थे 612 में नहीं 612 के आसपास की बात है, वो क्या हुआ था? पैगंबर मोहम्मद जो थे, उन्होंने क्या बोल दिया? अपने आप को उन्होंने बोला कि मैं जो हूँ, मैं खुदा का संदेशवाहक हूँ और उनको अपने आप को ये बोला उन्होंने। पैगंबर मोहम्मद ने कहा, केवल अल्लाह की इबादत की जानी चाहिए, सिर्फ़ एक अल्लाह है जिसकी इबादत की जानी चाहिए। इबादत के विधियाँ सरल थी, जो इबादत उन्होंने बोला, उन्होंने ये भी बताया कि सिर्फ़ अल्लाह की इबादत की, करनी चाहिए और इबादत करने का तरीका भी बताया, वो जो कि बहुत ही आसान था। दैनिक प्रार्थना थी खैरात बांटना था मतलब कि खैरात सदका देना गरीबों को, चोरी भी नहीं करनी थी और अल्लाह को मानना था। ये सब प्रार्थना करनी थी, नमाज़ पढ़नी थी, बस ये सब इजी इजी सरल थे बहुत इनकी प्रार्थना। अब यहाँ पर हमारा पॉइंट आया जो इन सिद्धांतों को स्वीकार कर लेते थे उन्हें मुस्लिम कहा जाता था। मतलब जो चोरी नहीं करते थे और अपने जैसे नमाज़ को पढ़ते थे और सदका देते थे, जो इन सब चीज़ों को मान लेंगे, इस्लाम को मान लेंगे, वही मुस्लिम। इन जिन जिन लोगों ने इन सब सिद्धांतों को स्वीकार किया, इन सब चीज़ों को माना, वो मुस्लिम कहा गया। मक्का के समृद्ध लोगों द्वारा मुसलमानों का विरोध किया जाने लगा, जिन्हें देवी देवताओं को ठुकराया जाना बुरा लगता था। अब बहुत से लोग थे जो कि मक्का में रहते थे और दूसरे कबीले से थे और वो लोग जो हैं अल्लाह को नहीं मानते थे, वो दूसरे अपने देवी देवताओं को मानते थे, तो उनको उन उन्होंने मुसलमानों का विरोध किया। उस टाइम मुसलमानों का विरोध भी किया जाने लगा, जो मुस्लिम होने लगा था, क्योंकि जिन्हें देवी देवताओं को वो सोच रहे थे हमारे देवी देवताओं को तो ठुकराया जा रहा है, हमारे देवी देवताओं की पूजा नहीं हो रही और अल्लाह को मान रहे हैं मुस्लिम लोग, तो उनको बहुत बुरा लगता था ये सब। फिर उन्होंने क्या किया यहाँ पर, उन्होंने एक उन्होंने इस नए धर्म को मक्का की प्रतिष्ठा और समृद्धि के लिए खतरा समझा समझा जाने लगा था। तो क्या हुआ था, उन्होंने एक ये जो नया धर्म धर्म नए धर्म को मक्का के प्रतिष्ठे प्रतिष्ठा और समृद्धि के लिए खतरा समझा जाने लगा था। 622 में खतरा भी समझा जाने लगा था। 622 में पैगंबर मोहम्मद को अपने अनुयायी के साथ भागकर मदीना जाने के लिए मजबूर होना पड़ा। मतलब जब उनको जो लोग अपने देवी देवताओं को मानते थे और उनको ठुकराया जाने लगा था उनके देवी देवताओं को, तो उनको बुरा लगा था और वो इनका विरोध करने लगे थे मुसलमानों का। तो बहुत प्रॉब्लम्स आ गई थी इनके जो कबीला था मोहम्मद का, उसके कबीले मुसलमानों के लिए बहुत ख़तरा समझा जाने लगा था और बहुत प्रॉब्लम्स आ गई थी। तो इन्होंने क्या करा, 622 में पैगंबर मोहम्मद ने अपने अनुयायी जो कि इनके जो मुसलमान थे, जो ईश्वर अल्लाह को मानते थे, इनका कहना मानते थे, अपने अनुयायी के साथ भागकर मदीना, तो इन्होंने मक्का छोड़कर मदीना जाने का फैसला लिया और इनको मदीना जाने पर मजबूर होना पड़ा और कोई ऑप्शन बचा नहीं था। अब क्या हुआ था, जिस वर्ष मोहम्मद का आगमन मदीना में हुआ उस वर्ष से मुस्लिम कैलेंडर यानी हिजरी सन की शुरुआत हुई। मतलब जिस वर्ष मैंने आपको अभी बताया कि उन इन्होंने मदीना जाने का फ़ैसला ले लिया था मक्का को छोड़ के, तो जिस जिस वर्ष जब ये मदीना की जिस वर्ष ये मदीना जा रहे थे, इन्होंने फ़ैसला लिया, तो उस वर्ष जो है मुस्लिम कैलेंडर यानी एक मुस्लिम कैलेंडर होता है हिजरी सन, उसकी शुरुआत भी हो गई थी। पहला वर्ष 622 ईस्वी में पड़ता है। 622 ईस्वी मतलब 622 ए एच भी कह सकते हैं आप। अब पॉइंट आता है हमारा, पैगंबर मोहम्मद ने मदीना में एक राजनैतिक व्यवस्था की शुरुआत की जिसने इन इनके अनुयायी को सुरक्षा प्रदान की। मतलब इन्होंने क्या किया था, पैगंबर मोहम्मद ने एक मदीना में, मदीना जब चले गए तो वहाँ पर जाके उन्होंने राजनीतिक व्यवस्था की शुरुआत भी कर दी थी, जिनके जिसने उनके अनुयायी को सुरक्षा प्रदान की, तो वहाँ पर इनका थोड़ा प्रॉफिट भी हो गया था। पैगंबर मोहम्मद ने उम्मा को बड़े समुदाय में बदल बदला ताकि बहुदेववादियों तथा यहूदियों, तो क्या हुआ था, पैगंबर मोहम्मद ने उम्मा जो थे उनको बड़े समुदाय में बदल दिया था और बहुदेववादियों और यहूदियों बहुदेववादियों और यहूदियों यहूदियों को पैगंबर मोहम्मद के राजनैतिक नेतृत्व के अंतर्गत लाया जा सके, इसके प्रयास किए गए। तो यही हुआ था कि वो उनके उसमें राजनीतिक नेतृत्व और अंतर्गत लाया जा सके, इसलिए प्रयास भी किए गए थे। मुस्लिम समुदाय कृषि और व्यापार से प्राप्त होने वाले राजस्व में जीवित रहे। तो मुस्लिम जो समुदाय थे वो कृषि तथा व्यापार भी करने लगे थे और उसकी उसी के प्राप्त होने वाले राजस्व से वो जीवित ज़िंदा रहते थे। इसके अलावा मुस्लिम मक्का के निकट नखलिस्तानों पर छापे भी मार मारते थे। मतलब कि जब ज़्यादा हो जाता था तो वो लोग छापे भी मारने लगते थे। इन छापों में मदीना की यहूदियों के साथ दरार उत्पन्न हुई। मतलब जो मदीना के जो यहूदी थे, जो ईश्वर अल्लाह को नहीं मानते थे, उनके साथ इनकी दरार भी उत्पन्न हुई और वो तो होगी जब ऐसा होगा। मक्का को जीत लिया गया, तो मक्का को उस टाइम जीत लिया गया था, मक्का को उस टाइम जीत लिया गया। अब यहाँ पर बात आती है धार्मिक प्रचारक और राजनीतिक नेता के रूप में पैगंबर मोहम्मद की प्रतिष्ठा दूर दूर तक फैल गई। मतलब बहुत ये एकदम फेमस हो गए थे, बहुत दूर दूर तक लोग इनको जान गए थे।
क्योंकि ये राजनीतिक नेता के रूप में भी और धार्मिक धर्म को भी इन्होंने फैलाया था बहुत ज़्यादा तो इसलिए भी इनका पैगम्बर मोहम्मद को इस फिर दूर दूर तक फेमस हो गए थे और फैल गए फैला दिया था। पैगम्बर मोहम्मद ने अब समुदाय की समुदाय की सदस्य के लिए धर्मांतरण को एकमात्र कसौटी माना मतलब कि धर्म धर्म, धर्मांतरण को एकमात्र कसौटी माना। इसके बाद कई कबीले ने धर्म बदलकर इस्लाम को अपना लिया। मतलब कि क्या हुआ था, इन्होंने धर्मांतरण किया, यही बोला, बार बार यही बोला। धर्मांतरण का मतलब यही हो गया कि उन्होंने बोला कि एक ही हमारा इस्लाम है, हमारा एक ही ईश्वर है जो कि सिर्फ अल्लाह है, अल्लाह को मानना चाहिए। इन्होंने धर्मांतरण किया इसके लिए, अपने इस्लाम को बढ़ाने के लिए। तो इसके बाद क्या हुआ था, जो बहुत सारे कबीले थे उन्होंने भी अपना देवी देवताओं को छोड़कर अपने धर्म को बदल लिया, इस्लाम में इस्लाम को अपना लिया था। तो अब यहाँ पर बात करते हैं जो मदीना थी, मदीना इनका अब मदीना प्रशासनिक राजधानी राजधानी बना ली गई। मतलब कि जो मदीना था वो इनकी राजधानी बन गई थी, जहाँ पर प्रशासनिक काम कार्य होते थे ये सब। और मक्का जो था इनका धार्मिक केंद्र जो पहले से ही था उनको, तो वो धार्मिक केंद्र ही रहा इनका, जहाँ पर कि अभी भी बहुत ही ये फेमस है मुस्लिम्स के लिए। वहाँ पर ये हज अपनी पवित्र यात्रा जो है हज करने जाते हैं। तो मक्का इनका धार्मिक केंद्र हो गया और मदीना इनकी राजधानी बन गई थी। तो ये सब बातें जो थी part 1 अब ख़त्म हो गया है। आई होप आपको समझ आया होगा अच्छे से, और ये सब बहुत बेसिक बातें थी। अब पार्ट 2 भी आ जाएगा जल्दी। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, take care and bye bye.